दस प्रतिशत वोटर बेरोजगार हो जिस प्रदेश में, जरा सोचिए उस प्रदेश में भी मुद्दा बेरोजगारी ना हो तो फिर जी Uttarakhand की स्थिति यह है कि 10 प्रतिशत मतदाता इस वक्त बेरोजगारी की कतार में खड़े हैं। यह तो आधिकारिक आंकड़ा है और अनआधिकारिक आंकड़ा इससे भी कई ज्यादा है, लेकिन फिर भी Uttarakhand के भीतर बेरोजगारों की फौज होने के बावजूद बेरोजगारी मुद्दा नहीं। Uttarakhand के आंकड़े मैं आपके सामने रखूं, लेकिन उससे पहले ये हालात, ये तस्वीर जो पूरे देश की बनी हुई है, जरा उसको जानकर भी आप हैरान परेशान हो जाइए, क्योंकि आंकड़े हैरान इसलिए करते हैं क्योंकि अगर बात सात दशमलव नौ प्रतिशत बेरोजगारी दर की मैं करूं तो यह सिर्फ और सिर्फ आंकड़ा जो है बेरोजगारी का दिसंबर 2021 का है, यानी 2021 का दिसंबर का आंकड़ा बताता है कि बेरोजगारी की दर सात दशमलव नौ फीसदी तक पहुंच चुकी है, जो कि अपने चार पांच महीने के उच्चतम स्तर पर है, सबसे ज्यादा है। इतना ही नहीं, आंकड़े देखें तो बेरोजगारों की संख्या इन आंकड़ों में बताई जाती है तीन करोड़ अट्ठारह लाख के आसपास, यानी कि तीन करोड़ की फौज और उससे भी दो गुना बेरोजगार है। यह मैं देश की तस्वीर आपको बता रहा हूं, जहां पर खास बात यह है कि तीन करोड़ से ज्यादा ऐसे उम्र के युवा हैं जिनकी उम्र उनतीस साल से कम है, उनतीस साल से कम। और ऐसी स्थिति में जरा सोचिए कि बेरोजगारी को लेकर जब किसी प्रदेश में आवाज उठने लगे और उसके बावजूद वो मुद्दा ना बने, तो फिर अब Uttarakhand के आंकड़ों को देखिए और आप हैरान हो जाएंगे Uttarakhand की तस्वीर क्या है, जहां पर तकदीर संवारने का दावा युवा मुख्यमंत्री के रूप में पुष्कर सिंह धामी कर रहे हैं, लेकिन इसके उलट सिक्के का दूसरा पहलू भी है, जहां पर पंजीकृत बेरोजगारों की संख्या ही आठ लाख के पार है। तो जरा सोच कर देखिए उस Uttarakhand की पहाड़ की तस्वीर क्या होगी। सिर्फ देहरादून, देहरादून में आंकड़ा एक लाख तीस हजार सात सौ पैंतालीस है, यानी कि करीब डेढ़ लाख के आसपास युवा बेरोजगार हैं सिर्फ देहरादून में ही। अब हरिद्वार की स्थिति देखिए, हरिद्वार में भी कमोवेश यही स्थिति है, जहां पर एक लाख से ज्यादा बेरोजगारों की फौज है और यहां पर आंकड़ा निकल कर आता है, यह पंजीकृत बेरोजगारों की बात कर रहा हूं, एक लाख सत्रह हजार इकहत्तर। और अब इसके बाद उधम सिंह नगर में अठासी हजार के पार बेरोजगारों की फौज खड़ी है। कुल मिलाकर आठ लाख बयालीस हजार पांच बेरोजगार पंजीकृत हैं। ऐसी ही संख्या टिहरी की भी है, जहां पर अस्सी हजार से ज्यादा बेरोजगार पंजीकृत हैं। नैनीताल छिहत्तर हजार, पौड़ी सत्तर हजार के पास, अल्मोड़ा करीब सत्तर हजार बेरोजगार, उत्तरकाशी छप्पन हजार बेरोजगार, चमोली बावन हजार बेरोजगार, पिथौरागढ़ इक्यावन हजार से ज्यादा बेरोजगार। ऐसी ही स्थिति कमोवेश हर जिले की दिखाई देगी, जहां पर बेरोजगारों की पंजीकृत आंकड़े आठ लाख के पार पहुंच जाते हैं। और ये वो आंकड़े नहीं है, ध्यान रखना होगा आपको, जिन्होंने उम्मीद ही खो दी कि हमें रोजगार मिलेगा। ऐसे ना जाने कितने युवा हैं जिन्होंने अब अपना पंजीकरण करवाना ही बंद कर दिया। लेकिन फिर भी उत्तराखंड की हैरान परेशान करने वाली तस्वीर एक ये भी है कि उत्तराखंड में ही बेरोजगारी मुद्दा नहीं है। तो जरा सोच कर देखिए, ये पंजीकृत बेरोजगार क्या आज सवाल नहीं खड़ा करेंगे कि सरकारें आई राजनीतिक तूतू मैं में, कोई कांग्रेस, कोई बीजेपी, कोई आम आदमी पार्टी, लेकिन बेरोजगारों को लेकर विजन क्या है, दृष्टिकोण क्या है, दृष्टिपत्र क्या है, विजन डॉक्यूमेंट क्या है, वो नहीं है आपके पास। बेरोजगारी भत्ता देने की बात मुझे याद है कि विजय बहुगुणा के शासनकाल में हुई, लेकिन कितने बेरोजगारों को बेरोजगारी भत्ता मिला, आज वो भी एक पहेली है। ऐसे में उत्तराखंड के भीतर इन बेरोजगारों की फौज किसके पक्ष में वोट डालेगी, जहां पर 10% वोटर ही खुद बेरोजगार हो? जरा सोच कर देखिए। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।